नमस्कार, वणक्कम, सत श्री अकाल। कैसे हैं प्रभु? हमने बॉक्सर्स की बात कर ली, नीरज चोपड़ा की बात कर ली, हमने पीवी सिंधु की बात कर ली, हॉकी टीम की बात कर ली। आज बात करते हैं कुछ धाकड़ छोरे और छोरियों की। वो छह पहलवान जो फ्री स्टाइल रेसलिंग में पेरिस Olympics में भारत का प्रतिनिधित्व करने वाले हैं। क्या मेडल्स लेकर आएँगे भारत के wrestlers? आइए पता करें। ये पहली बार हुआ है, ये इनफैक्ट जिन जिन पहलवानों की मैं आपको कहानियाँ सुनाने वाला हूँ, बहुत सारी चीजें बहुत से wrestlers ने पहली बार की हैं। एक चीज जो ओवरऑल पहली बार हुई है वो ये कि पहली बार भारत के लिए पाँच फीमेल wrestlers ने Olympics में क्वालिफाई किया है, जिसमें सबसे बड़ा नाम ऑब्वियसली विनेश फोगाट का है, साथ में अंतिम पंघाल हैं, अंशु मलिक हैं, रितिका हुड्डा हैं और निशा दहिया हैं। इनके साथ एक ही मेल रेसलर ने क्वालिफाई किया है, अमन सहरावत। ये वाला डिपार्टमेंट थोड़ी सी दुखती हुई रग आप कह सकते हैं कि ज़्यादा मेल रेसलर क्वालिफाई नहीं कर पाए, लेकिन इन छह wrestlers से कम से कम दो या तीन मेडल्स की आशा भारत कर सकता है। तो आइए इन सारे रेसलर बेटे और बेटियों के बारे में थोड़ी थोड़ी प्यारी प्यारी कहानियाँ जानते हैं। सबसे पहले बात करता हूँ अंतिम पंघाल की। अब जो लोग रेसलिंग फॉलो करते हैं वो इनको जानते हैं, जो नहीं जानते उनको बता देता हूँ। अंतिम अपने टोटल पाँच भाई बहनों में सबसे छोटी हैं और जब अंतिम का जन्म हुआ तो इनके माता पिता ने कहा कि ये हमारा अंतिम बच्चा है, <laughs> इसके बाद हमें और बेटे बेटियों की ज़रूरत नहीं है, तो उनका नाम इसीलिए अंतिम रख दिया गया। कई लोगों के नाम ऐसे इस तरीके से रखे जाते हैं, पर अंतिम रहने वाली हिसार की हैं। हिसार के पास एक गांव में उनका जन्म हुआ था। साधारण किसानी परिवार है जो इनकी पृष्ठभूमि है। इनकी बहन Sarita national level kabaddi player हैं। उन्होंने ही अंतिम को प्रेरित किया था कि आप खेलों में आइए, वो रेसलिंग में आई। उसके बाद सबसे बड़ा सपोर्ट उनके माता पिता का आया। पिता ने देखा कि जब दोनों बेटियां, एक बेटी रेसलिंग में एक बेटी कबड्डी में अच्छा कर रही है, तो उन्हें लगा कि गांव में रह के बात बनेगी नहीं। वो शहर हिसार अपने परिवार को ले आए, वहाँ घर बनाया और घर में ही मेड श्योर कि घर में भैंसें हों, क्योंकि पहलवानों को, कबड्डी प्लेयर्स को जो अच्छी देसी खुराक चाहिए वो उस पर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहते थे। उन्होंने कहा कि दूध, दही, घी, मक्खन मेरे घर का होना चाहिए। तो उन्होंने हिसार में घर के घर में आकर भी भैंसें पाली ताकि अंतिम और सरिता को अच्छी क्वालिटी का नेचुरल प्रोटीन मिल सके, दूध मिल सके। अब जो मैं बात कर रहा था कि बहुत सारी चीज़ें इस बार पहली बार हुई हैं। अंतिम पहली भारतीय रेसलर बनी है जो अंडर ट्वेंटी वर्ल्ड चैंपियन में अंडर ट्वेंटी वर्ल्ड चैंपियनशिप में भारत के लिए गोल्ड मेडल लाई हैं। और ये काम उन्होंने एक नहीं दो दो बार किया है। पहले 2022 में किया, फिर 2023 में किया, यानी हालिया फॉर्म अंतिम की बढ़िया चल रही है। अब अंतिम तिरपन किलोग्राम वेट कैटेगरी में भारत का प्रतिनिधित्व कर रही हैं और इसी वेट कैटेगरी और इसके आसपास की कैटेगरीज में विनेश फोगाट भी भारत का प्रतिनिधित्व करती हैं। वो एक अलग से कहानी है विनेश और अंतिम की, जो एक अच्छी एक मीठी सी टसल सारे वेट कैटेगरीज में, चाहे वो बॉक्सिंग हो चाहे रेसलिंग हो, चलती रहती है। जब कॉमनवेल्थ गेम्स आए थे तो इसी वेट कैटेगरी में दोनों का ट्रायल हुआ। एक समय तक अंतिम आगे थी, उसके बाद अंत में आके विनेश ने उनको हराया। वो एक बड़ी ड्रामेटिक सी बाउट हुई थी, तो वहाँ पे विनेश ने प्रतिनिधित्व किया तिरपन किलोग्राम वेट कैटेगरी में भारत का। पर जब एशियन गेम्स आए, उससे कुछ समय पहले विनेश के घुटने में चोट आ गई, वो भारत के लिए एशियन गेम्स में नहीं जा पाई, तो अंतिम को जाने का मौका मिला और एशियन गेम्स 2022 जो हांगझू चाइना में हुई थी, अंतिम ने ब्रॉन्ज मेडल जीता। इनकी उपलब्धियों के बारे में आपको बता दूं, एक उपलब्धि जो सबसे बड़ी बता चुका हूं, पहली भारतीय महिला रेसलर हैं जिनके पास अंडर 20 वर्ल्ड चैंपियनशिप का गोल्ड मेडल है, और एक नहीं दो दो हैं, 2022 और 2023 में। एशियन गेम्स 2022 में इनको ब्रॉन्ज मेडल मिला, एशियन चैंपियनशिप 2023 में इनको ब्रॉन्ज मेडल मिला। और जो रेसलिंग की वर्ल्ड बॉडी है, जैसे क्रिकेट में आईसीसी है, वैसे रेसलिंग में यूडब्ल्यूडब्ल्यू है, यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग, उन्होंने 2023 में women's rising star of the year का अवार्ड अंतिम पंघाल को दिया था। हालिया फॉर्म बहुत अच्छी है, अभी युवा हैं अंतिम, और इनकी फॉर्म और फिटनेस को देखते हुए एक पदक की आशा भारत Olympics में अंतिम पंघाल से कर सकता है। दूसरी रेसलर जिनकी मैंने आपको बीच में छोटी सी कहानी बताई थी, विनेश फोगाट, किसी परिचय की मोहताज नहीं है। आइए उनके बारे में आपको छोटी सी प्यारी सी कहानियां सुनाता हूं। नाम से ही पता चलता है कि गीता फोगाट और बबीता फोगाट के परिवार से हैं। उनकी सगी नहीं, उनकी चचेरी बहन है, एक ही परिवार था। बड़ी छोटी थी जब इनके माता-पिता का देहांत हुआ, तो महावीर सिंह फोगाट साहब ने इनको भी अपनी एकेडमी में लिया, अपनी बेटियों के साथ-साथ विनेश को भी उन्होंने अपने साथ ट्रेन किया। और खैर विनेश की उपलब्धियां हम सब जानते हैं। एशियन गेम्स में इनके पास गोल्ड मेडल है, कॉमनवेल्थ गेम्स में तीन तीन, 2014, 2018, 2022, तीन तीन गोल्ड मेडल हैं। और ये कारनामा करने वाली वो भारत की अब तक की इकलौती और पहली रेसलर हैं। उसके अलावा वो भारत की अब तक की इकलौती या पहली ऐसी रेसलर हैं जिसके पास एशियन गेम का भी गोल्ड मेडल है, जिनके पास कॉमनवेल्थ गेम्स का भी गोल्ड मेडल है। वो भारत की इकलौती महिला रेसलर हैं जिसके पास वर्ल्ड चैंपियनशिप में एक से ज़्यादा मेडल हैं। बहुत सारी नई नई चीज़ें, बड़ी बड़ी चीज़ें विनेश फोगाट ने की हैं। एक और चीज़ जो पहली बार विनेश फोगाट ने की है कि भारत की पहली ऐसी महिला रेसलर बनी है जो तीसरी बार Olympics में क्वालिफाई हुई हैं। रियो में खेली थी, टोक्यो में भाग लिया था और अब यहाँ पेरिस में भी वो परचम लहराने के इरादे से जाएंगी। और रियो Olympics आपको याद होगा, वो चाइनीज रेसलर के साथ उनकी बाउट हो रही थी, घुटने में चोट आई थी। खैर उसमें वो चाइनीज़ रेसलर का भी मुझे अभी तक याद है कि पूरा टाइम स्ट्रेचर पे जब विनेश जा रही थी, वो चाइना की रेसलर भी उनके साथ साथ जा रही थी। उन्हें उन्हें काफ़ी चिंता थी कि आ, मेरी प्रतिद्वंद्वी को इतनी गहरी चोट आई है। एसीएल, एंटीरियर क्रूशिएट लिगामेंट में उनकी चोट आई थी, एक डेढ़ साल उनको बाहर रहना पड़ा था। उसके बाद एल्बो सर्जरी भी उनकी हुई है, पिछले एशियन गेम से पहले उनके घुटने की भी सर्जरी हुई है। ये कहानियाँ ये बताती हैं कि इस स्तर पे पहुंचना इतना आसान होता नहीं है, बहुत सी मुश्किलों का आपको सामना करना पड़ता है। और एक बहुत बड़ी मुश्किल जो इनको अभी सहनी पड़ी वो ये कि अब तिरपन किलोग्राम में चूंकि अंतिम पंघाल का दावा मजबूत था, ये पचपन में भी ट्रेन करती हैं, ये पचास में भी ट्रेन करती हैं, तो अपना वज़न कम करके ये पचास किलोग्राम वेट कैटेगरी में ट्रेन इन्होंने किया। और स्पेन में जब ओलंपिक क्वालिफायर थे, वो कहानी मैंने पढ़ी थी, सुबह क्वालिफायर हैं, रात को हर, चाहे वो कबड्डी हो चाहे बॉक्सिंग हो, जो जहाँ पे वेट होता है खिलाड़ियों का कि आपको पचास के दायरे में रहना पड़ेगा वरना आप बाउट नहीं लड़ पाएंगे या मैट पे उतर नहीं पाएंगे। पूरी रात इनके कोच कभी इनको सोना बाथ में बिठा रहे हैं, कभी दौड़ इनको दौड़ लगाने के लिए कह रहे हैं ताकि पसीना निकले, थोड़ा वज़न कम हो। वो तो कह रहे थे कि बेटा मैं तुम्हारे बाल भी काट दूंगा ताकि थोड़ा वज़न कम हो। इस तरह से पूरी रात इनकी उस कश्मकश में गुजरी थी। ऑब्वियसली कई घंटे से कुछ इन्होंने खाया नहीं था, कोई पानी नहीं पिया था ताकि शरीर में सौ ग्राम वज़न भी ना बढ़ जाए। तो ऐसा बहुत सारे खिलाड़ी करते हैं। मनप्रीत सिंह जो अपने कबड्डी के कोच हैं, उन्होंने भी मुझे ऐसी कहानी सुनाई थी एक बार कि दोहा एशियन चैंपियनशिप से पहले पूरी रात वो और बीसी रमेश भागते रहे थे। तो बिल्कुल वैसा विनेश को करना पड़ा, पूरी रात सोना में बैठना, एक्सरसाइज करना, बहुत कम सोना, खाना पीना ना के बराबर। और उसके बाद जब चलो वेट जब करने गई तो पचास से नीचे थी, बाउट जीती, क्वालिफाई किया और फिर बहुत सारा पानी पिया और उन्होंने केले खाए। तो वो भी एक स्ट्रगल है जो बहुत जल्दी किसी के सामने आती नहीं है। विनेश फोगाट, एशियन गेम्स में आपने गोल्ड जीता है, कॉमनवेल्थ गेम्स में आपने गोल्ड जीता है, यहाँ भी गोल्ड वाला मेडल आपके गले में हो तो भारत को बहुत खुशी होगी। खुशी एक और रेसलर दे सकती हैं, नाम है अंशु मलिक। हमने 50 किलोग्राम में विनेश की बात कर ली, हमने तिरपन किलोग्राम में अंतिम पंघाल की बात कर ली। अंशु मलिक सत्तावन किलोग्राम, 57 किलोग्राम वेट कैटेगरी में पेरिस Olympics में भारत को रिप्रेजेंट करेंगी। इन्होंने भी कुछ चीजें पहली बार की हैं। ये पूरा वीडियो पहली पहली बार वाला वीडियो है। पहली भारतीय महिला रेसलर बनी है जो कि वर्ल्ड चैंपियनशिप ऑफ रेसलिंग के फाइनल में पहुंची थी। जीती नहीं थी, लेकिन वर्ल्ड चैंपियनशिप का सिल्वर मेडल जीतने वाली, फाइनल में जाने वाली पहली भारतीय महिला रेसलर वो बनी है। निदाना नाम का गांव है जींद, हरियाणा में, वहां से इनका संबंध है। सारे रेसलर छह के छह जो क्वालिफाई किए हैं वो हरियाणा से हैं। हरियाणा भारत में बहुत बड़ा गढ़ है रेसलिंग का, कबड्डी का, बॉक्सिंग का, तो ये भी उसी गढ़ से आती हैं। इनके पिता धर्मवीर जी भारत के लिए जूनियर लेवल पर रेसलिंग कर चुके हैं, नाइन्टीज़ के दशक की बात है। तो कुश्ती इनको विरासत में मिलती है, प्रोत्साहन पूरी फैमिली का मिलता है। इनके भाई ने इनको सही मायने में एनकरेज किया था कि बहन तुझे भी रेसलिंग करनी है। भाई भी खेलों में दिलचस्पी रखते थे, रेसलिंग करते थे, वो अंशु को लेके जाते थे अखाड़ों में। अंशु को वहां से प्रेरणा मिली, रेसलिंग करनी शुरू की इन्होंने। टोक्यो Olympics में ये गई थी, तब इनकी एल्बो में चोट थी, तो चोटिल एल्बो के साथ खेली, वहां जाके चोट लग गई और राउंड ऑफ सिक्सटीन से आगे बढ़ नहीं पाई, रेपेचाज में जाने का मौका भी नहीं मिला। दो हज़ार इक्कीस में वर्ल्ड चैंपियनशिप में इनको सिल्वर मेडल मिला था। कॉमनवेल्थ गेम्स दो हज़ार बाईस बर्मिंघम में इनको सिल्वर मेडल मिला था। और अब फिटनेस भी पूरी है, और भारत को आशा भी पूरी है कि अंशु मलिक भी भारत के लिए मेडल का दावा मजबूत कर सकती हैं पेरिस में। अगली पहलवान बेटी जिसकी कहानी सुना रहा हूं, ऑब्वियसली हरियाणा से हैं, उन्होंने भी एक काम पहली बार किया है। नाम है रितिका हुड्डा। 76 76 किलोग्राम यानी हैवीवेट कैटेगरी में पहली भारतीय महिला रेसलर बनी हैं जो ओलंपिक में जाएंगी। हैवीवेट कैटेगरी में इससे पहले भारत की कोई फीमेल रेसलर ओलंपिक में नहीं जा पाई हैं, तो रितिका हुड्डा ने भी एक काम पहली बार भारत के लिए किया है। एक और काम इन्होंने पहली बार किया है प्रभु, पहली भारतीय महिला रेसलर हैं जिनके पास अंडर 23 वर्ल्ड चैंपियनशिप का गोल्ड मेडल है। तो पेरिस में गोल्ड की आशा बिल्कुल कर सकते हैं, मेडल की आशा बिल्कुल कर सकते हैं। रहने वाली रोहतक की हैं और अपना आदर्श मानती हैं साक्षी मलिक को, जिन्होंने अब हम सब जानते हैं कि रियो में भारत को पदक दिलवाया था, पहली भारतीय महिला रेसलर बनी थी जो कि ओलंपिक का मेडल लेकर आई। और जिस मैदान में सर छोटूराम अखाड़ा में साक्षी मलिक ट्रेन करती थी, ये रितिका हुड्डा भी वहीं ट्रेन करती हैं। जो कोच साक्षी मलिक के थे उन्हीं कोच से ये भी ट्रेन करती हैं, ताकि पूरी तरह से अपनी फेवरेट साक्षी मलिक के नक्शे कदमों पर चलें। वही अखाड़ा, वही कोच, वही मेडल भी आना चाहिए, उम्मीद करें। पांचवी और आखिरी भारतीय महिला रेसलर जिन्होंने क्वालिफाई किया है उनका नाम है निशा दहिया। 68 अड़सठ किलोग्राम वेट कैटेगरी में उन्होंने भारत के लिए कोटा जीता है। और जो मैं आपको शुरुआत में बता रहा था कि पहली बार ऐसा हुआ है कि भारत की पांच फीमेल wrestlers ओलंपिक के लिए क्वालिफाई हुई हैं, निशा दहिया वो पांचवी रेसलर बनी जिन्होंने वो पांचवां कोटा भारत के लिए जीता। तो ये काम जो भारत ने पहली बार किया उसे अंजाम दिया था निशा दहिया ने। आदियाना गांव है पानीपत में, जहां से इनका संबंध है। तेरह बार ये भारत केसरी रह चुकी हैं, एक साधारण किसानी परिवार से आती हैं और सत्य अर्जुन अवार्डी सत्यवान जो अखाड़ा है, वही सत्यवान जी जो भारत के लिए खेले, जिनके सुपुत्र सत्यव्रत भारत के लिए खेले और जिनकी पत्नी का नाम साक्षी मलिक है, वो तो खैर चैंपियन है ही हैं, उन्हीं के अखाड़े में निशा दहिया ट्रेन करती हैं। तो उम्मीदें काफ़ी हैं कि इतने सारे चैंपियंस के साथ उनके अखाड़े में अगर आप ट्रेन कर रही हो तो फिर मेडल तो आना चाहिए प्रभु। मेडल ऑलरेडी आए हैं। सिल्वर मेडल 2023 की एशियन चैंपियनशिप में इनको मिला था, bronze medal under 23 world championship 2021 में इनको मिला था। पेरिस में पदक पूरी तरह से बिल्कुल ला सकती हैं। और एकमात्र पुरुष रेसलर जिन्होंने क्वालिफाई किया है भारत के लिए, उनका नाम है अमन सहरावत। ये हरियाणा से हैं और जो भारत में कुश्ती का एक गढ़ बन गया है दिल्ली का छत्रसाल स्टेडियम, जहां से बहुत सारे हमें ओलंपिक और एशियन और वर्ल्ड चैंपियन मिले हैं, उसी छत्रसाल स्टेडियम में ये प्रैक्टिस करते हैं। और जो इनका बेड है ना, उसके पीछे इन्होंने हाथ से लिख रखा है कि अगर आसान होता तो हर कोई कर लेता, अगर आसान काम होता तो हर कोई कर लेता। यानी कि जो आप कर रहे हो अमन भाई, वो आसान नहीं, वो बड़ा मुश्किल काम है, इसीलिए आपको ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है। 57, सत्तावन किलोग्राम वेट कैटेगरी में अमन सहरावत ने भारत के लिए कोटा जीता है। और बड़ी दिलचस्प कहानी है, कोटा जीत कर आए तो उसके बाद पता चला कि आपको ट्रायल देने होंगे, क्योंकि इसी वेट कैटेगरी में रवि दहिया हैं जो टोक्यो Olympics में भारत के लिए सिल्वर मेडल लेकर आए थे, है ना।
और अमन सहरावत रवि दहिया को अपना फ्रेंड, फिलोसफर, गाइड और आइडल मानते हैं, मित्र मानते हैं, बड़ा भाई मानते हैं, आदर्श मानते हैं, पूरी तरह से उनके नक्शे कदमों पर चलते हैं। दोनों एक ही अखाड़े में हैं, एक साथ ट्रेनिंग करते हैं, वो गुरु शिष्य वाला इनका हिसाब है। और चूंकि वेट कैटेगरी एक है तो कई बार ट्रायल में, कई बार के हमेशा ट्रायल में एक दूसरे के सामने भिड़ना पड़ता है। जो कॉमनवेल्थ गेम्स के ट्रायल हुए थे, इन दोनों की भिड़ंत हुई और रवि दहिया ने अमन को आराम से दस शून्य से हरा दिया टेक्निकल सुपीरियोरिटी से। लेकिन अब अमन ने बाद में ये वो बाउट देखी, बार बार देखी, बार बार देखी कि मैं क्यों हारा रवि भाई से। ठीक है वो सीनियर हैं, लेकिन उनको ये पता चला कि वो रवि को एक सीनियर की तरह देख रहे थे, एक प्रतिद्वंद्वी की तरह नहीं देख रहे थे। उनके मन में सम्मान की भावना थी, प्रतिस्पर्धा की भावना नहीं थी। उस चीज को उन्होंने चेंज किया। जब ओलंपिक के लिए ट्रायल हुए तो एक मुश्किल ट्रायल था, शुरुआती लीड मिली अमन सहरावत को, फिर रवि दहिया ने वापसी की, पर फाइनली अमन ने वो ट्रायल जीता। भारत के लिए कोटा इसी वेट कैटेगरी में इन्होंने जीता था और पेरिस में जाने का अपना टिकट पक्का कर लिया। तो ये वो छह हमारे धाकड़ छोरियां और छोरे हैं, जिसमें से पांच छोरियां हैं, एक छोरा है अमन सहरावत, जो रेसलिंग में भारत के लिए मेडल्स की उम्मीद जगाएंगे। कम से कम तीन मेडल्स तो रेसलिंग में आने की उम्मीद मुझे भी है। ज्यादा हो तो हमें कोई हैरानी नहीं होगी, क्योंकि हमारे रेसलर वर्ल्ड क्लास हैं। ये थी इन धाकड़ छोरे छोरियों की कहानी। प्रभु, जल्दी एक और वीडियो में कुछ और चैंपियंस की बात करूंगा। नमस्कार, जय हिंद।